Hello guys, welcome back to the vlog. तुम लोग क्या सोचे मैं बड़ा वीडियो बनाना भूल गया? अरे नहीं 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 नहीं, इस बीच बहुत सारी चीजें हुई हैं जिसका मैं व्लॉग बना सकता था, लेकिन मेरा आलसपन के कारण मैं बना नहीं पाया। काश मैं ऐसा तुमको बोल पाता, क्योंकि इस एक महीने के अंदर जो मैंने बड़ा वीडियो नहीं छोड़ा है, इसके अंदर ही सबसे ज्यादा मेरे चैनल का ग्रोथ हुआ है। तो एक महीने पहले जो मैंने वीडियो छोड़ा था तब मेरे सब्सक्राइबर थे कुछ 1600 और आज के दिन में है 4000। तो आप सबका बहुत ज्यादा शुक्रिया। इतने दिनों से मैं सिर्फ shorts वीडियो बना रहा था दोस्तों, अगर तुमने नहीं देखा है, कुछ लोग अनजान रह गए हो shorts से क्योंकि उसका नोटिफिकेशन आता नहीं है, तो जाओ shorts जाके देखो हमारे चैनल का, ठीक है। और इस बीच बहुत सारी चीजें हुई हैं दोस्तों, जैसे कि हमारे college में बहुत सारे प्रोग्राम्स हुए थे। सबसे पहला जो है हेपेटाइटिस डे हुआ था, उस दिन मैं ब्लॉग बना सकता था, पर मैंने सिर्फ मेरे एक्टिंग का पार्ट का ब्लॉग बनाया था, मतलब वीडियो किया था, तो वो तुम अभी थोड़ा सा झलक देख सकते हो।
ହଟପ୍ପା, ମାହିଷ୍ମତି ରାଜପଦରୁ ଏମାନଙ୍କୁ ବହିଷ୍କୃତ କରାଯାଉ ଯଥାଶୀଘ୍ର।
ଆଜ୍ଞା ରାଜମାତା।
ରାଜମାତା ରାଜା ଅଛୁ ତାହେଲେ ତୁଇ ସବୁ ମନା କରିଦେ।
ମାତେ, ମୋ ରାଜ୍ୟ ପଦରେ ବସି ବୋଧେ ଭୁଲି ଯାଉଛ ତମେ।
ରାଜମାତା ଯେପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଜୀବିତ ଅଛି, ତୁ କଣ ଭାବୁଛୁ ତୁ ଷଡ଼ଯନ୍ତ୍ର କରିବୁ ମୋ ପ୍ରଜାଙ୍କ ଅମଙ୍ଗଳ ପାଇଁ ଆଉ ମୁଁ ଜାଣିପାରିବିନି?
ତ କହିବାକୁ କଣ ଚାହୁଁଛ ତମେ?
କାଣା ଇ ରାଜା ନାଇଁ ସେ? उसके बाद आया था दोस्तों संबलपुरी डे। संबलपुरी डे के दिन हमने बहुत सारा डांस किया था दोस्तों। मैंने क्लास के बच्चों के साथ ग्रुप डांस किया था।
ହାଡ଼େ ଖସୁରୁ ଇଆଡ଼େ ଆଉଛୁ, ମୁଁ ପଲାତେ ପଲଉଛେ।
आओ माँ, केंदा लाଗୁଛି कैमरा धरिकी। और एक चीज हुआ है दोस्तों, बहुत ही महत्वपूर्ण चीज हुआ है। पता है क्या हुआ है? मैं एक आंख का अंधा हो गया हूं।
टूटा हुआ साज हूँ मैं।
तो दोस्तों मेरा ये आंख से ब्लर दिखाई देता है, ये करीब 2-3 साल से हो रहा है, पर मेरे को लगता था कि इस आंख से ज्यादा दिखता है, इस आंख से कम दिखता है। ये डिल्यूजन में था मैं दोस्तों इतने दिनों से। तो खैर आज का जो वीडियो बनाने का मोटिव है वो ये है कि दोस्तों हमारे college में फिर से प्रोग्राम है दोस्तों, तो उसी के लिए थोड़ा सा हमको पहले प्रैक्टिस करना पड़ेगा। तो इसीलिए हम अभी college जाएंगे और उधर थोड़ा बच्चों को सिखाएंगे। वैसे हम लोगों ने पहले से सीख चुका है वो वाला एक्टिंग, थोड़ा सा और सिखाएंगे बच्चों को। और कल यानी कि मंडे के दिन हम लोग जाएंगे बाहर उसको परफॉर्म करने। और ये जो फिलहाल में जो प्रोग्राम हो रहे थे वो तो हम लोग college के अंदर कर रहे थे, ये वाला जो होने वाला है हम बाहर जाएंगे, तो इसलिए थोड़ा सा ज्यादा एफर्ट देना पड़ेगा। तो चलो दोस्तों college चलते हैं और उससे पहले थोड़ा नाश्ता वास्ता करेंगे। अभी भी मैं उठा हूँ, संडे का दिन है और आज फ्रेंडशिप डे है दोस्तों। Happy friendship day to all of you. पता नहीं 5 दिन बाद आया भी था फ्रेंडशिप डे, वो इंटरनेशनल था और ये क्या है, सुपर नेशनल क्या है ये? साल में 4 बार फ्रेंडशिप डे मना रहे हो, अजीब बात है यार। चलो तो गाइस हम लोग college जो है पहुंच चुके हैं और अभी जल्दी जाना पड़ेगा। मेरे को 10:30 बोला गया था और यहाँ पर 11 बज चुका है और बच्चे मेरे को कॉल करके पागल कर चुके हैं। मैम कॉल कर चुकी है, सब कॉल कर चुके हैं और हमारे पास सिर्फ 1 घंटा है, जल्दी सिखाना पड़ेगा सबको। पहले से ही हम थोड़ा सीख चुके हैं, बस थोड़ा थोड़ा जो एक्स्ट्रा ऐड किया है उसको थोड़ा पॉलिश करना है। वो सारी बातें हम तुमको बाद में बताएंगे। फिलहाल चलते हैं, उनका प्रैक्टिस वो लोग कर रहे हैं मेरे बिना प्रेजेंस में, वो देखते हैं, ठीक है। देखते हैं गाइस इस कमरे के पीछे क्या हो रहा है। हेलो गाइस, हेलो गाइस, ये देखो ये चल रहा है दोस्तों, आलसी, सारे आलसी। मैं नहीं हूँ तो थोड़ा कर लो प्रैक्टिस।
आपके बिना कैसे करेंगे भैया?
आपके बिना ये तारीफ के आंचल में मत छुपाओ अपनी गलतियां। चलो चलो उठो उठो, अपनी जांगल उठाओ, चलो जांगल उठाओ। ये दोस्तों आपको एक अनोखी चीज दिखाता हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये हमारा नया college बन रहा है जो कि आधा बूड़ चुका है, डूब चुका है, क्योंकि बारिश का महीना चल रहा है और इतना पानी, इतना पानी, इतना पानी जलमग्न हो गया है दोस्तों, पूरा पानी से पानी हो गया। पता नहीं इसका काम फिर से कब चालू होगा। वैसे कोशिश तो कर रहे हैं पानी निकालने का। तो दोस्तों आज है 7 तारीख और breastfeedingweek का आखिरी दिन, तो आज हम परफॉर्म करने वाले हैं जो कि बाहर में तुमको बोला गया था, मैं पहले बोल चुका हूँ वीडियो में, तो वही हम लोग करने वाले। तो अभी सब लोग देख सकते हो भीड़ रेडी हो चुकी है जाने के लिए, ढाबा बोलने के लिए रास्ते में। तो अभी हम लोग भी रास्ते के वही साइड में करेंगे। अभी थोड़ी थोड़ी बारिश हो रही है, पता नहीं तो कहेंगे जाऊँ ऊपर तो बारिश में हम लोग पता नहीं भीगते हुए रोल प्ले करने वाले हैं। ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हुए वहाँ पर देख सकते हो डीजे वाले बाबू भी रेडी हो चुके हैं। इतना बड़ा स्पीकर उठा के चल रहा है, वो बादशाह को टक्कर दे रहा है। तो यहाँ पर सब लोग रेडी हो चुके हैं, देख सकते हो। हाथ हाथ में ये वो करेंगे, अनशन करेंगे, नहीं वो क्या करेंगे, रैली करेंगे दोस्तों। रैली करने के लिए हाथ में वो पाम्पलेट पकड़ चुके हैं। मेहनत से 2-3 दिन पूरा बैठ के लिखे हैं दोस्तों, हाथ में काला काला हो गया उनका, काले इंक से लिखे हैं। जो ज्यादा बकवास कर रहा हूँ मैं, अब चलते हैं सीधा बस में बैठते हैं और फिर जाएंगे रोल प्ले करने के लिए। तो रोल प्ले में मैं इसका बाप बना, सॉरी ये मेरा बाप बना है, मैं इसका पाप बना हूँ।
बेटा बेटा होता है, पापा पापा होता है, ठीक है ठीक है।
वो उल्टा हो गया थोड़ा, पर ठीक है, बात तो सही है। और किसी को खबर है?
ନାଇଁ ଆଉ କିଛି ନାଇଁ, ଗଲେ ଦେଖାମା ଖାଲି, ଆଉ କାଣା।
बहुत बहुत दिन पर ब्लॉग करुछे तो केन्ता ଲାଗୁଛେ?
ଭଲ ଲାଗୁଛେ, ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ।
बहुत बढ़िया ଲାଗୁଛେ। तो वीडियो देखू तो लाइक करबू तो इमाने टिके लाइक ना करन कहि दे टिके।
ହଁ, ସିଓର ବସିଓର। ଏ ପିଲେ ଲାଇକ୍ କରବ ରେ।
हॉस्टलर्स बच्चे जो है बहुत खुश हैं दोस्तों, क्योंकि उनको बाहर घुमाने लिया जा रहा है। वो रोल प्ले के या फिर रैली के बहाने हो या किसी की भी बहाने हो, घूमने जा रहे हैं, मतलब इसीलिए भीड़ ज़्यादा लगी है, देख सकते हो। मैं पहले मैं पहले बोल रहे हैं सबको, जाओ बच्चों घूम लो, जी लो अपनी ज़िंदगी। जैसे एक हमेशा घर में रहने वाला बच्चा हॉस्टल में आके अपना सारा काम खुद करता है, वैसे ही हम लोग भी हमारे college के बाउंड्री से जब बाहर जाते हैं और कुछ करते हैं तो हम हमारा सारा सामान, सारा काम खुद संभालते हैं। वैसे ही आज जहाँ पर हम रोल प्ले करने वाले थे उस जगह को सेट किया, उसके बाद हमारा म्यूजिक सिस्टम वगैरह वगैरह, फिर एंकरिंग वगैरह किया, हम लोगों ने हमारा रोल अच्छे से एक और बार समझा कि किसको कब किस टाइम में आना है, स्टेज में बात करना है, और वहाँ पर हम लोगों ने हमारा मेन रोल प्ले शुरू किया। तो इस रोल प्ले में हमने 3 फैमिलीज दिखाए थे। तो सबसे पहले आते हैं हम वर्किंग फैमिली की तरफ। तो वर्किंग फैमिली के जो माता पिता थे वो पहले तो बच्चे के आने से बहुत खुश होते हैं, लेकिन उसके बाद उस बच्चे को बिल्कुल इग्नोर कर देते हैं और किसी और के हवाले कर देते हैं। और जिसके हवाले करते हैं वो भी उस बच्चे को इतना ध्यान नहीं दे पाती। पर उन्हें पता तो था कि बच्चे को माँ का दूध बहुत जरूरी था उस समय पर, वो अपने काम को इतना सीरियसली लेते थे कि बच्चे को बिल्कुल सीरियसली ले नहीं पाते थे। और वो जब भी बाहर जाते थे तो बाहर का खाना खाते थे, जो कि बच्चे के सेहत के लिए बिल्कुल अच्छा नहीं था। और उन्होंने बच्चे को माँ का दूध पिलाना इम्पोर्टेंट ना समझ के पहले 6 महीने में दूसरी चीजें भी पिला दी, जैसे कि पाउडर मिल्क, जिससे बच्चे का सेहत खराब हो गया। अब आते हैं हम दूसरे फैमिली की तरफ, जो कि थी अनएजुकेटेड और जिसके फैमिली के लोग सपोर्टिव भी नहीं थे उसके माँ के प्रति। जो मम्मी थी वो समझ तो गई थी कि बच्चे को माँ का दूध ही पिलाना चाहिए, पर उसके फैमिली में एक लड़की आने के कारण उस बच्चे को वो इम्पोर्टेंट समझ ही नहीं रहे थे। और मम्मी को साइकोलॉजिकल सपोर्ट तो वैसे ही नहीं मिल रहा था, फिजिकल सपोर्ट भी नहीं मिल रहा था, जैसे कि अच्छा खाना। बच्चे के लिए माँ का दूध जरूरी तो है, पर वो माँ का दूध अच्छी तरह से प्रोडक्शन होने के लिए अच्छा खाना खाना माँ को भी बहुत जरूरी होता है। पर जो हमारे पास तीसरी फैमिली थी वो इन दो फैमिली के लिए उदाहरण बन के सामने आई, क्योंकि इस फैमिली में बस एक लौती माँ थी और उसका जो पति था वो बाहर काम करता था। पर उस अकेले माँ ने भी कोई कसर ना छोड़ी और अपने बच्चे का हर तरह से ध्यान रखा। वो ना कि सिर्फ बच्चे को अकेला केयर करती थी, वो काम भी करती थी। काम करने के बावजूद वो अपने बच्चे को साथ लेके जाती थी, हमेशा उसका सारा जरूरी का सामान उसके पास रखती थी और हमेशा जब भी बच्चे को भूख लगे तो अपना ही दूध पिलाती थी, क्योंकि उसको डॉक्टर का कहा गया सारा बातें बहुत अच्छे से याद था। वैसे याद तो इन दो फैमिली को भी था, लेकिन कुछ ना कुछ कंडीशन के कारण वो बातें वो मान नहीं पा रहे थे। और जब वो तीनों फैमिली रेगुलर चेकअप के कारण डॉक्टर के पास गए तो पता चला कि पहले दो फैमिली का जो बच्चा था वो बिल्कुल ही अनहेल्दी था, लेकिन जब वो आखिरी एक पेरेंट्स वाला बच्चा जो था वो बिल्कुल हेल्दी था, क्योंकि उसको प्रॉपर तरीके से उसकी मम्मी केयर कर रही थी। और उसी को डॉक्टर ने उन दोनों फैमिलीज को दिखा के उदाहरण देके बताया कि आपको अपने सिचुएशन को अपने ऊपर हावी नहीं होने देना है, क्योंकि ये एक नन्ही जान है, अगर इसको केयर नहीं दिया गया तो इसकी जान भी जा सकती है। इसीलिए डॉक्टर ने समझाया और हमने भी आखिर में रोल प्ले के ये मैसेज दिया कि बच्चे को हमेशा माँ का दूध ही पिलाना चाहिए, जो कि होता है 6 मंथ का पीरियड। और भी बहुत सारी छोटी छोटी बातें थी, जैसे कि माँ का दूध जितना बच्चे के लिए इम्पोर्टेंट होता है उतना बच्चे को किस तरह से मिल्क पिलाना चाहिए, क्या क्या करना चाहिए और क्या क्या नहीं करना चाहिए। तो I hope आप लोग समझ गए होंगे कि माँ का दूध बच्चे के लिए कितना इम्पोर्टेंट होता है। और आपके लिए भी एक सवाल है, Kya Apne Maa का Dudh Piya Hai? तो यहाँ पर दोस्तों जो है हमारा रोल प्ले खत्म हो चुका है। देख सकते हो डमी वाला बच्चा हमारे साथ है, यही हमारा मेन कैरेक्टर था दोस्तों, मैं तो साइड कैरेक्टर था, इन्हीं के बारे में सब कुछ हो रहा था। तो हम लोग इस प्रोग्राम से ये मैसेज देना चाहते हैं सीधा सीधा कि जो भी नई नई मम्मियाँ बनी है, प्लीज़ अपने बच्चे का अच्छे से केयर लीजिए और डॉक्टर जो बोल रहा है प्लीज़ मानिए। संक्षेप में, समरी में बस इतना ही है, ठीक है।
Thank you.
बच्चे हमारे फ्यूचर है। Thank you. तो दोस्तों जैसे कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, बरसात में सारे मेंढक जो है बाहर निकले थे और वापस कुछ ही देर बाद फिर उनको अंदर लिया जा रहा है। तो अभी बहुत दुख है सारे, क्योंकि जो खुशी का वक्त था वो खत्म हो रहा है।
खत्म हो रहा है।
वैसे हमारा जो काम था वो बहुत अच्छे से हुआ
बहुत हार्ड, बहुत हार्ड, बहुत हार्ड। चलो जल्दी जल्दी जल्दी।
और हमें यहाँ पर फ्री का कोल्ड ड्रिंक्स भी मिला है गाइस, इसको हम पी के डकार लेते हैं। और आप लोग भी comment सेक्शन में बताइए जो भी आपको वीडियो में अच्छा लगा। Bye.
Oh my God.